जहाँ एक तरफ आम जनता के लिए प्याज की कीमतों में थोड़ी राहत देखने को मिली, तो वहीं दूसरी तरफ कीमत कम होने के कारण किसानों को भारी नुकसान झेलना पड़ रहा है। ऐसा पहली बार नहीं है कि जब किसानों को इस तरह की परेशानी का सामना करना पड़ा हो। प्याज हमेशा से ही किसानों को रुलाता आया है। खबरें महाराष्ट्र से सामने आ रही हैं, जहां पर किसानों को प्याज एक से पाँच रुपए प्रति किलो के हिसाब से बेचना पड़ रहा है। यह सिलसिला पिछले दो से तीन महीनों से लगातार जारी है। देश के अन्नदाताओं के लिए यह बेहद बुरी खबर है। किसानों को उनकी फसल का सही मूल्य नहीं मिल पा रहा है। महाराष्ट्र के नासिक की मंडियों में किसानों से प्याज पाँच रुपये प्रति किलो की दर से खरीदा जा रहा है, तो वहीं मध्य प्रदेश में भी प्याज कौड़ी के भाव में खरीदा जा रहा है। मानसून के चलते किसानों की फसल पर बुरा प्रभाव पड़ा है। किसानों के लिए चुनौतियां और बढ़ गई हैं। बीते दिनों हुई भारी बारिश के कारण प्याज का सुरक्षित रखना संभव नहीं हो रहा, इसीलिए किसान जल्द से जल्द प्याज को मंडी में बेचना चाह रहे हैं, मगर यहां पर उन्हें प्याज की उचित कीमत नहीं मिल पा रही। उधर महाराष्ट्र राज्य प्याज उत्पादक संघ ने प्याज का सही मूल्य न मिलने के खिलाफ चेतावनी दे डाली है कि यदि किसानों को पच्चीस रुपए प्रति किलो की औसत दर पर प्याज का भाव नहीं मिलेगा तो वो 16 अगस्त यानी आज से अपना आंदोलन शुरू कर बाजार में प्याज की बिक्री बंद कर देंगे। Bureau report, market times TV.